मुझे कल शाम को ही हस्बैंड ने बता दिया था कि आज मैं उनके लिए खाना ना बनाऊँ और ऐसा क्यों था वो मैं आगे आपको video में ज़रूर से बताऊँगी। फ़िलहाल जब भी हस्बैंड खाना खाने के लिए मना कर देते हैं तो मैं कुछ ना कुछ ऐसा बनाती हूँ जो मुझे हमेशा से ही बहुत पसंद होता है। वैसे तो हम लोग इसे kamalkakdi बोलते हैं, आप लोग इसे किस नाम से जानते हो मुझे बताइएगा। तो इस सब्ज़ी को लाए हुए लगभग चार से पाँच दिन पूरे हो गए थे। वैसे तो इतना दिन तक मैंने कभी नहीं रखी है ये सब्ज़ी, आज पहली बार इतनी देर से बना रही हूँ क्योंकि हस्बैंड को ये कम पसंद है और मेरे बेटे को और मुझे इतनी पसंद है कि हम लोग इसके साथ रोटी चावल खाना भी पसंद नहीं करते हैं। मतलब मैं अगर इसे सिंपल भी छोंक लूँगी ना तब भी वो खाली खा लेता है ऐसे ही। तो आज मैं हम दोनों माँ बेटे की फेवरेट सब्ज़ी बना रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो इसको मैंने ना अच्छे से चाकू से छील लिया था पहले, छीले वगैरह से नहीं छीलते हैं इसको, नहीं क्योंकि जो इसके ऊपर की स्किन रहती है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब पतली होती है, तो इसको चाकू से ही छील लिया था मैंने। और छीलने के तुरंत बाद ही हम इसको पानी में डाल के ना आप कोई भी धारदार पानी के नीचे इसको धो लीजिएगा ताकि जो ये जो होल रहते हैं ना वो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। तो चार से पाँच बार मैंने उसको धो दिया था अच्छे से। और इधर मैंने चॉप कर ली थी बारीक बारीक प्याज। वैसे तो आप चाहो तो इसमें पीस कर भी डाल सकते हो सारी चीज़ें, लेकिन मैं आज चॉप करके डाल रही हूँ क्योंकि ज़्यादा मेहनत करने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। और जब भी ना हस्बैंड मतलब बाहर वगैरह डिनर लंच कर लेते हैं ना, तो मैं घर पर जो भी बनाती हूँ वो बिल्कुल एकदम लाइट वेट रहता है, साथ ही साथ मैं ज़्यादा तामझाम नहीं करती। तो वैसे तो इस सब्ज़ी को सरसों के तेल में ही बनाते हैं, लेकिन आज ना सरसों का तेल था नहीं तो मैंने रिफाइंड में ही इसको बना रही हूँ। और साथ में मैंने हींग जीरा, साथ ही साथ अदरक और लहसुन डाल दिया था कूट कर। उसी के साथ मैंने हरी मिर्च और प्याज जो चॉप की थी वो भी भून ली थी, साथ ही साथ एक टमाटर डाल दिया है। और इस सब्जी में ना आप टमाटर जितना डालोगे उतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ये खाने में। तो मैंने टमाटर को अक्खा इसलिए डाला है क्योंकि बेटा मेरा कम पसंद करता है टमाटर की सब्ज़ी, ताकि मैं उसे निकाल कर अलग से अलग अलग स्लाइसेस खिला सकूं। और सारे कमलगट्टे डाल दिए मैंने धुलकर। और इसी के साथ मैंने रखी थी आधा कप के बराबर उड़द दाल भिगाकर, छिकले वाली दाल है, आप चाहो तो यहाँ पर धुली वाली दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ऊपर से मैंने थोड़े थोड़े इसमें बेसिक मसाले डाले हैं, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, साथ में थोड़ा सा डाल दिया है आमचूर, क्योंकि जो टमाटर है ना वो ज़्यादा खट्टा नहीं रहता है, तो इसीलिए मैंने हाफ टी स्पून के बराबर आमचूर डाल दिया है। और बस सारे मसालों के साथ ना इसको एक दो मिनट तक इस तरह से भून लेंगे। और आप चाहो तो इसे सूखा भी पका सकते हो, लेकिन जो दाल है ना उसको आपको स्किप करना पड़ेगा, तभी जी ये बनेगी सूखी, नहीं तो ये सूखी नहीं बनती है, मतलब गीली ही बनती है इस तरह से दाल के साथ। मैं तो कई बार इसमें आलू भी डालती हूँ, तो आज मैंने आलू नहीं डाले थे क्योंकि आज आलू खाने वाला कोई था ही नहीं। मैं आलू वैसे ही कम खाती हूँ, तो इसीलिए मैंने इसे इसे बिना आलू से ही बनाया है। तो बस बढ़िया से भून लिया था, स्वाद के अनुसार इसमें मैंने नमक भी डाल दिया था और अब डाल दिया है मैंने इसमें पानी। अब ये जो kamalkakdi होती है ना थोड़ी हार्ड रहती है, बहुत सारे लोग इसे भून कर या उबाल कर बनाते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने कुकर में डाल दी है सारी सब्जी, इससे ना बहुत जल्दी गल जाएगी और अच्छे से बन भी जाएगी, मतलब जो दाल है ना वो भी अच्छे से गल जाएगी।
क्योंकि कढ़ाई में उतनी बढ़िया थिकनेस नहीं आएगी बनने में। मैंने सिर्फ कढ़ाई में इसको छौंक दिया था, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो कुकर को अभी मैं चार से पाँच विसल लगाऊंगी मीडियम टू स्लो फ्लेम पर। और इधर बन रहा है राइस, तो यहाँ पर मैं बॉइल्ड राइस बना रही हूँ। और जब भी मैं बॉइल्ड राइस बनाती हूँ तो जो इसका पानी है ना वो तो सारा निकाल ही देती हूँ, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि चावल ज़्यादा गल जाते हैं, तो मैं क्या करती हूँ यहाँ पे एक चम्मच घी डाल देती हूँ इसमें। इससे अगर चावल थोड़ा ज़्यादा भी गल जाता है ना तो वो एकदम खिला खिला रहता है और वैसे भी चावल का ना स्वाद बढ़ जाता है इससे और बच्चे भी आराम से खा लेते हैं। तो मेरे बेटे को ना इसी तरह से घी पसंद आता है दाल चावल के साथ। वैसे अगर मैं ऊपर से डाल के खिलाऊंगी ना तो नहीं खाएगा वो। चलिए कुकर में पूरी चार से पाँच विसल आ गई हैं, तब तक मैंने यहाँ पर निकाल लिया है थोड़ा सा रागी का आटा और इसमें एक दो चम्मच मैंने बेसन भी डाल दिया था। आज बहुत टाइम के बाद बना रही हूँ रागी की रोटी, वैसे मैं हमेशा ही बनाती हूँ, हस्बैंड नहीं खाते हैं, मैं सिर्फ अपने लिए ही बनाती हूँ। मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है रागी की रोटी। और अगर आप लेडीज़ हैं, मतलब आपको अगर कहीं भी बॉडी में पेन रहता है या कुछ भी रहता है ना, आप अपनी डाइट में रागी को ज़रूर से शामिल कीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा रहता है, स्पेशली वुमेंस के लिए तो बहुत अच्छा होता है। इसमें कैल्शियम, आयरन भरपूर मात्रा में होती है। तो रागी के आटे को मैंने हल्के गुनगुने पानी में लगा लिया था और हाथों हाथ ही ना इसे एकदम सॉफ्ट कर लिया था गूंद कर। उसके बाद मैं इस पर गेहूं का आटा लगा रही हूँ ऊपर से, आप चाहो तो यहाँ पर रागी का भी लगा सकते हो। और अच्छे से ना इस तरह से मोटे मोटे पेड़े बनाकर हाथों से ही सेक लेती हूँ। मतलब बहुत सारे लोग इसे पानी का हाथ लगाकर सेकते हैं, लेकिन मैं सूखा आटा लगाकर ही सेकती हूँ। और जितनी भी रोटियाँ होती हैं ना सर्दियों में खाई जाने वाली, मक्के की, बाजरे की या फिर चावल की, मैं सारी रोटी एक ही तरीके से सेकती हूँ, मतलब सूखा आटा लगा के। बहुत बढ़िया लगती हैं और एकदम फूली फूली सिकती हैं। आप देख सकते हो एकदम फूल गई है ना, गोलगप्पे की तरह करारी करारी हो गई है। और इसमें ना आप खूब सारा घी लगा कर खाओगे तो मज़ा ही आ जाएगा। चलिए जी, इधर हमारे kamalkakdi भी हो गई हैं बनकर तैयार दाल के साथ। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पर राइस जो बनाए थे उनको भी निकाल लिया है। बहुत ही एकदम खिले खिले चावल बनकर तैयार हुए हैं। और इधर मैंने सब्ज़ी भी लगा ली है और ये ना कल की बची हुई थोड़ी सी सब्ज़ी रखी हुई थी तो उसी को ही मैंने गर्म कर लिया था, मतलब वेस्ट नहीं करती हूँ मैं कोई भी चीज़। और एक रोटी रख ली है अभी फ़िलहाल मैंने रागी की, इतनी ही काफ़ी रहेगी, तीन चार रोटी सेकी थी मैंने। और मेरा सबसे फेवरेट इस तरह के खाने के साथ आम का अचार, मतलब अचार मिल जाता है तो हर जितनी भी थाली में चीज़ें होती हैं ना सबका स्वाद ही बढ़ जाता है और खाकर मज़ा भी आता है। तो वही हमारा कंफर्टेबल फूड हो चुका है तैयार, सिर्फ आधा घंटे में बनकर। और चलती हूँ मैं इसे इंजॉय करने। Recipe अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई है तो video को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। Bye bye, take care.